नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल गहरेली उपाय में आपका तेह दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे काली मिर्च के चमतकारी लाप के बारे में इस वीडियो को लाश तक देखें कभी-कभी घर में रखी छोड़ी-छोड़ी चीजे वा उसके पोसक तत्तों से निकालकर सरीर तक पहुंचाने में मदद करता है इसी विसेश इसकी विसेश सुगन रसोई को भी महिकाती है और डाइनिंग डेबल को भी दोनों को हमहिकाती है यह देसी मसाला बहुत पढ़ी ऑसदी का भी काम करता है इसके परियोग से सांस की बीमारी बुखार खासी पेट के रोग में भी काफी मदद करता है अगर इसका टुकुला चला जाए पेट में तो पीसी हुई काली मिर्च घी और मिस्ट्री समान मातरा में मिलाकर चट्नी बनाएं और या सुबा साम एक चमश लेने सेपड़े और सांस से संबलने बीमारी में बहुत अराम मिलता है कब्ज होने पर काली मिर्च के चार-पांच साबुद दाने दूद के साथ राद में लेने से कब्ज में भी लाब मिलता है चांच या मट्टे में काली मिर्च का चूण मिलाकर पीने से पेट की बीमारीया दूर रहती है और किटाणू भी नश्ट हो जाते हैं काली मिर्च का एक चूर्ट में मिलाकर लेने से जुखाम में फायदा मिलता है और मलेरिया होने पर भी काली मिर्च की चूर्ड को तुलसी के रस में मिलाकर पीने से लाब होता है उमीद है आपको अजानकारी अच्छी लगी होगी इस वीडियो को लाइक और अपने भी आज अनकारी मिल सके अपना सुझाओं हमें कमेंट करके बताएं और नए हैं तो हमारे चैनल घरेली उपाय को सब्सक्राइब करना ना बूलें